दोस्तों, मैं कुछ दिन से बहुत परेशान था इस डस्ट के वजह से। जब भी मैं इसको क्लीन करता हूँ, एक दो घंटे के अंदर फिर आके जमा हो जाता है। एक साइड से क्लीन करता हूँ, दूसरे साइड से आके जमा हो जाता है। तो इस चीज़ से छुटकारा पाने के लिए मैं सोच रहा था कि क्या किया जाए। तो मेरे दिमाग में आया कि एक Vacuum Cleaner क्यों ना ऑर्डर किया जाए। तो जब मैंने Vacuum Cleaner के बारे में ज़्यादा जानकारी ले रहा था इंटरनेट पर, तो सबसे ज़्यादा मुझे जो अच्छा लगा, जो पावरफुल लगा, वो है Philips के तरफ से आने वाला power pro कॉम्पैक्ट, जो कि एक देख सकते हो। तो ये मैंने क्यों ऑर्डर किया हूँ आपको पूरे डिटेल्स में बताऊंगा। सबसे पहले मैं देख लेता हूँ कि ये जो हमारे पास प्रोडक्ट आया है Vacuum Cleaner, ये आपके घर या shop के लिए कितना ज़्यादा इफेक्टिवली काम करेगा और इसका जो पावर एफिशिएंसी है इतना ज़्यादा क्यों है, जिसके ज़रिए आप बहुत ही आसानी से अपने घर या shop का कोई भी डस्ट का पार्टिकल को क्लीन कर सकते हो। तो सबसे पहले मैं इस बॉक्स के अंदर से सारे के सारे प्रोडक्ट को बाहर निकालता हूँ। उसके बाद मैं आपको एक एक चीज़ के बारे में पूरा डिटेल में बताता हूँ कि क्योंकि मार्केट के अंदर इतने सारे Vacuum Cleaner रहते हुए भी मैंने इसी को ही क्यों सिलेक्ट किया हूँ, आपको पूरा डिटेल में बताऊँगा। इस Vacuum Cleaner के साथ आपको मिलेगा दो टर्बो ब्रश, जिसके ज़रिए आप अपने फ्लोर और मैट के ऊपर जो भी डस्ट या किसी भी चीज़ का पार्टिकल रहेंगे तो बहुत ही आसानी से आप क्लीन कर पाओगे। और इन दोनों में से एक के अंदर आपको ऐसा फीचर्स मिलता है जो कि आपको इस प्राइस रेंज के अंदर दूसरे जो Vacuum Cleaner है उसके अंदर देखने को नहीं मिलता है। और इसका जो फीचर्स है ऐसा कि यहाँ पे एक की आपको देख रहे होंगे, इस की को जैसे आप ऊपर उठाओगे तो इसके अंदर जो ब्रश है वो ब्रश अपने डस्ट पार्टिकल जब क्लीन करोगे तो वो ज़मीन के साथ ये टच नहीं होगा, यानी कि ये टच नहीं करेगा। और जैसे ही आप नीचे तरफ कर दोगे तो यहाँ पे जो ब्रश है वो जैसे ही आप क्लीन करोगे तो उसका धूल वगैरह को एकदम जड़ से खींच के लेगा, इसलिए काफ़ी अच्छा आप चाहे तो इसको भी इस्तेमाल कर सकते हो। उसके बाद आपको जो नोज़ल मिलता है इसके अंदर देख सकते हो, इसका जो अटैचमेंट है नोज़ल का ये काफ़ी बड़ा सा आपको मिल जाती है, यानी कि अगर आपके फ्लोर के अंदर आपको कोई भी ऊपर का चीज़ क्लीन करना है तो बहुत ही आसानी से आप कर सकते हो। और इंटीग्रेटेड यहाँ पे एक सॉफ्ट ब्रश दिया गया है यहाँ पे, जो कि इसके ज़रिए भी आप छोटा सा डस्ट पार्टिकल को बहुत ही आसानी से क्लीन कर पाओगे। और उसके साथ ही साथ अगर आप चाहते हो इस ब्रश को और भी, यानी कि इस नोजल को और भी ज़्यादा लंबा करना, तो इसके लिए आपको एक स्टील का भी देख सकते हो अटैचमेंट मिल जाती है। इसके ज़रिए आप अपने इस चीज़ को और भी बड़ा कर सकते हो और दूर तक आप बहुत ही आसानी से क्लीन कर सकते हो। अब बारी आते हैं कि इसके अंदर से मेन मेन जो फीचर्स है वो क्या क्या है मैं आपको बता देता हूँ। दोस्तों मैं आप लोगों को एक चीज़ ज़रूर कहना चाहूँगा कि कोई भी चीज़ आप नया मशीन खरीद रहे हो तो उसके साथ जो यूज़र मैनुअल मिलता है एक बार ज़रूर इसको पढ़िएगा, क्योंकि इसको किस तरीके से ऑपरेट करना है सभी को पता नहीं होता है और जिसको पता भी होता है उनके लिए तो ज़रूरत नहीं पड़ता है। लेकिन जो भी मशीन आप पहली बार परचेस कर रहे हो यूज़ करने के लिए आपको यूज़र मैनुअल ज़रूर पढ़ना चाहिए। तो इस Vacuum Cleaner का जो बिल्ड क्वालिटी है मुझे काफ़ी अच्छा लगा है, क्योंकि दोस्तों जब कोई भी आप चीज़ का एडवर्टाइजमेंट देखते हो टीवी पर तो टीवी के अंदर तो देखने में बहुत ही अच्छे लगता है या फ़ोटोज़ के अंदर बहुत ही अच्छे लगता है, लेकिन जैसे ही आप उसको ऑर्डर करके घर पे लेके आते हो तो आपका वो ज़बरदस्त यानी कि जितना क्वालिटी टीवी में दिखाया था उतना अच्छा क्वालिटी नहीं होता है। लेकिन इस Vacuum Cleaner के साथ ऐसा कुछ भी नहीं है, क्योंकि जैसे मैंने पिक्चर पे दिखा था ठीक उसी तरीके का इसका जो बिल्ड क्वालिटी है और काफ़ी प्रीमियम क्वालिटी है। जैसे कि हाथ में लेते ही आपको पता चल जाएगा कि इसका बिल्ड क्वालिटी कैसा है। तो इस Vacuum Cleaner को बॉक्स से बाहर करने के बाद सबसे अच्छा जो मुझे लगा है वो इसका व्हील की, क्योंकि इसका जो व्हील का साइज आप देख सकते हो कितना बड़ा है और इस बड़े व्हील की वजह से जब आप कोई भी डस्ट पार्टिकल को क्लीन करोगे तो जब आप आगे की तरफ जाओगे तो आपके साथ साथ पीछे पीछे ये भी आपके साथ चलते रहेंगे इसका बड़े व्हील की वजह से। तो ये काफ़ी एडवांटेज आपको देखने को मिलेंगे। उसके बाद हम मुझे दूसरा जो इसका बहुत अच्छा लगा है वो इसका वायर लेंथ। इसका जो वायर लेंथ है लगभग आपको छः फीट का मिलता है, जैसे कि आप देख सकते हो। इतना ज़्यादा ऑयल लेंथ की वजह से आप इस Vacuum Cleaner को दूर दूर तक इस्तेमाल कर पाओगे। मान लीजिए आपका बोर्ड कहीं दूर पे लगा हुआ है और आप चाहते हो अपने छः या सात फीट दूर में जाके कोई भी चीज़ को क्लीन करना चाहते हो तो उस समय आपको बहुत ही काम आएंगे ये वायर। इस Vacuum Cleaner का तीसरा सबसे बड़े फीचर्स ये है कि आपको वायर जो है इसको बाइंडिंग करने के लिए आपको कोई भी मेहनत नहीं करने पड़ेंगे। इसके अंदर दो आपको स्विच मिलता है, एक तो पावर स्विच, एक वायर बाइंडिंग के लिए स्विच। ये वायर बाइंडिंग क्या होता है मैं आपको दिखा देता हूँ। देखा आपने, इसको कहते हैं वायर बाइंडिंग, यानी कि इसका जो वायर बाइंड करने का स्पीड आपने देख लिया है। और अब मान लीजिए आपने वायर बाइंडिंग के समय किसी चीज़ से ये वायर अटक गया है और ये अंदर नहीं जा रहा है, तो ये क्या होगा कि इसके अंदर जो मोटर लगा हुआ है वो चलना बंद हो जाएगा, यानी स्प्रिंग वगैरह जो भी लगा हुआ है वो चलना बंद हो जाएगा। तो ये जो फीचर्स है काफ़ी अच्छा लगा है मेरे को। उसके बाद इसकी अगर परफॉर्मेंस की बात करें तो लगभग जो हमारे मार्केट में बहुत ही आसानी से मिल जाती है Vacuum Cleaner, उसके अंदर लगभग हमें ट्वेंटी आर पर पास्कल की पावर देखने को मिलता है, लेकिन इसके अंदर थर्टी थ्री पास्कल पर आवर हमें पावर देखने को मिलता है। तो ये काफ़ी अच्छी बात है, इसलिए मैंने इसको ऑर्डर किया था। और सबसे बड़ी बात है इस Vacuum Cleaner को ऑर्डर करने के लिए वो है इसका बैगलेस कंटेनर के लिए, क्योंकि मार्केट में हमें दो प्रकार के Vacuum Cleaner देखने को मिलता है, एक तो विद बैग और एक बैगलेस।
बैग के अंदर क्या होता है कि जब भी हमारा डस्ट पार्टिकल अंदर जाते हैं और वो बैग में जाके भर जाता है और उस बैग को हमें फेंक देना पड़ता है जब वो बैग भर्ती हो जाता है, तो उसमें बहुत ही दिक्कत की बात होती है कि हमें बार बार उस बैग को चेंज करना पड़ता है। लेकिन इस Vacuum Cleaner के अंदर ऐसा कुछ भी नहीं है, क्योंकि ये एक बैगलेस Vacuum Cleaner है और इसके अंदर एक कंटेनर दिया गया है, जो कि ये देख सकते हो। ये देख सकते हो हमारा बैगलेस कंटेनर, यानी कि यहाँ पे एक फिल्टर लगा हुआ है। जो भी डस्ट पार्टिकल होंगे हमारे इस कंटेनर के अंदर क्या है आके जमा हो जाएगा और आप चाहे तो इसको खाली करके फिर से इसको इस्तेमाल कर पाओगे, यानी कि इसको चेंज करने का आपको कोई भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जो भी डस्ट पार्टिकल यहाँ पे जमा होंगे या आप दोबारा इसको खाली करके यूज़ कर पाओगे। लेकिन जिसके अंदर बैग हमें मिलता है उसके अंदर आपको बैग को ही फेंक देना पड़ता है, यानी कि हमें दिक्कत की बात होती है बार बार उसको चेंज करना, मार्केट से फिर से लेके आने पड़ता है। लेकिन इस मशीन के ऊपर आप एक बार इन्वेस्ट कर दोगे तो आपको दोबारा इन्वेस्ट नहीं करने पड़ेंगे। इस Vacuum Cleaner का जो पाँच नंबर फीचर्स मुझे सबसे अच्छा लगी है, इसका बटन देख सकते हो। इसका जो बटन है इतना बड़ा है कि जब आप कोई भी चीज़ क्लीन करोगे डस्ट वगैरह, तो उस समय चाहे तो आप अपने पैरों से इस बटन को प्रेस कर पाओगे, यानी कि इस Vacuum Cleaner को बंद या चालू कर पाओगे। तो ये भी मुझे काफ़ी अच्छा लगा है, इसलिए मैंने इस पांच रीज़न के वजह से मैंने इस Vacuum Cleaner को ऑर्डर किया था। तो चलिए अब मैं इसको इस्तेमाल करके देखता हूँ कि इसका जो परफॉर्मेंस है कैसा है, हमारा जो shop के अंदर जो भी डस्ट पार्टिकल है उसको क्लीन कर पा रहा है कि नहीं, हम देख लेते हैं। सबसे पहले तो हम अटैचमेंट करेंगे। ये जो बड़ा वाला हमें को मिला है इस बॉक्स के अंदर, इसको हम अटैचमेंट करेंगे। तो इसको अटैच करने के लिए हमें यहाँ पे देख सकते हो दो प्रेस करना होगा, दो स्विच की जैसा आपको मिलता है, इसको प्रेस करना होगा और प्रेस करने के बाद आपको यहाँ पे डाल देना होगा। तो देखिए ये हमारा अटैचमेंट हो गया एक साइड, और दूसरे साइड चाहे तो आप इसको डायरेक्टली भी इस्तेमाल कर सकते हो और चाहे तो आप इसके साथ साथ जो ब्रश हमें मिला है उसको भी आप इस्तेमाल कर सकते हो। तो चलिए मैं आपको इसी तो चलिए मैं आपको अभी इसी के ज़रिए ही जो भी डस्ट पार्टिकल है उसको मैं क्लीन करके दिखाता हूँ कि ये क्लीन होता है कि नहीं। उसके बाद हम जो बाकी जो सारे ब्रशेस है उसको हम इस्तेमाल करेंगे।
तो दोस्तों देखा इसका कमाल कि कितना आसानी से सारे के सारे जो डस्ट है वो क्लीन कर चुका है और हमारा जो shop है अभी साफ़ सुथरा लग रहा है। तो मैंने अभी जो मेरा जो काम करने का एरिया था एरिया था मैं उसी प्लेस को मैंने तो अभी जो मैंने क्या किया हूँ कि जो मैंने काम करने का जो एरिया था वहीं को ही मैंने सिर्फ और सफाया किया हूँ। लेकिन अभी भी जो मेरा जहाँ पे सारे कुछ रखा हुआ है कंपोनेंट्स वगैरह, उन सारे जगहों पे बहुत सारे धूल मिट्टी डस्ट वगैरह जमा हुआ है, तो मैं उसको भी क्लीन करूँगा जाकि ताकि हमारा जो shop है वो साफ़ सुथरा दिखे और अच्छा दिखे, ताकि जब मैं कोई भी चीज़ करूँगा तो मुझे अच्छा लगे करने में, क्योंकि डस्ट से मुझे को बहुत ही एलर्जी है, यानी कि अच्छा नहीं लगता है। तो इसीलिए मैं सोचते रहता हूँ कि डस्ट को यानी कि धूल को किस तरीके से क्लीन किया जा सके, ताकि धूल को किस तरीके से दूर हटाया जा सके हमारे काम करने के जो एरिया है उससे। तो चलिए दोस्तों अब मैं आपको दिखाता हूँ कि इसके साथ साथ जो बाकी जो अटैचमेंट, इसके साथ जो बाकी अटैचमेंट मिलता है उसको किस तरीके से कनेक्शन किया जाता है। उसके बाद मैं आप लोगों को एक महीना या उसके बाद मैं आप लोगों को एक महीना या दो महीने के बाद इसका जो रिज़ल्ट है वो क्या रहता है, इसका परफॉर्मेंस यही रहता है या कम हो जाता है, अभी मैं आपको दिखाऊंगा। उसके बाद मैंने एक चीज़ कहना भूल गया था कि इसके अंदर यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे यहाँ पे जो हवा का जो प्रेशर है उसको कम या ज़्यादा करने के लिए यहाँ पे के स्विच जैसा दिया गया है। इसके ऊपर के साइड लेके जाओगे तो आपका जो हवा का जो प्रेशर है बहुत ही ज़्यादा हो जाएगा, और अगर आप कम रखना चाहते हो तो कम कर दोगे तो आपका जो हवा का प्रेशर है वो कम रहेगा। तो ये भी काफ़ी अच्छे जो फीचर्स है मुझे लगा है। इसके बारे में मुझे ज़्यादा पता नहीं था, लेकिन जब मैं इसको ऑपरेट कर रहा था तब मेरे को पता चला इस चीज़ के बारे में। तो दोस्तों अब मैं आपको दिखाता हूँ कि इस प्रकार के जो हमारा ब्रश मिला है इसको कैसे इस्तेमाल करना है। तो इसके साथ साथ हमें इस तरीके का एक रॉड जैसा हमें मिलता है। तो इस चीज़ को आपको क्या करना होगा, ये जो हमारा ब्रश है इस ब्रश के अंदर इस तरीके से डाल देना है, किसी भी इस तरीके से आपको टाइट कर लेना है। और उसके बाद आप देख सकते हो ये हमारा कुछ इस प्रकार से हो गया है। और उसके बाद आपको क्या करना है, ये जो हमारा डस्ट क्लीन करने के लिए जो पार्टिकल हमें मिला था इस चीज़ को आपको इस जगह पे डाल देना है कुछ इस प्रकार से, ये देख सकते हो। और चाहे तो अगर आप चाहते हो इसको और भी बड़ा करना तो आप यहाँ पे देख सकते हो बहुत सारे स्विच दिया गया है, यानी कि जो प्रेस करने के लिए। तो इस तरह करेंगे तो इस इसको और भी आप बड़ा कर सकते हो। और आपने जो घर के ऊपर के जो हिस्सा है, हमारा जो सीलिंग होता है उसको भी आप क्लीन कर सकते हो नीचे से। ये काफ़ी बड़ा सा ये देख सकते हो, अभी भी हमारे कैमरा से इस चीज़ को रखा हुआ है, लगभग तीन फीट के आसपास हो जाएंगे, यहाँ पे देख सकते हो। तो इस तरीके से आप इस Vacuum Cleaner को काफ़ी मल्टीपल तरीके से इस्तेमाल कर सकते हो। इसके साथ साथ बहुत सारे अटैचमेंट भी मिल जाती है। तो अगर आपको इसको परचेज़ करना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहाँ पे जाके आप इस Vacuum Cleaner को परचेस कर सकते हो अपने घर या shop के लिए। काफ़ी अच्छा ये साबित होगा, क्योंकि ये बैगलेस Vacuum Cleaner है, इसलिए इसका जो लॉन्जिविटी है काफ़ी ज़्यादा हो जाती है। और आपको ये भी नहीं सोचना पड़ेगा कि हमारा जो बैग है वो बढ़ बढ़ जाएगा, उसके बाद हमारा बैग को रिप्लेस करना यानी कि इसको चेंज करना पड़ेगा। तो ये काफ़ी अच्छा मुझे फीचर्स लगा है और इसी के लिए मैंने इस Vacuum Cleaner को ऑर्डर किया था, क्योंकि ये बैगलेस है। जितना चाहे आप क्लीन करो और अपने जो भी डस्ट पार्टिकल होंगे आप अपने घर के बाहर कर दीजिए इस कंपार्टमेंट के ज़रिए। अगर इस video को अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और इस video को अपने सारे दोस्तों के साथ और रिश्तेदार के साथ भी शेयर कीजिएगा, ताकि उन लोगों को भी पता चले कि अगर अपने घर के लिए अगर कोई भी Vacuum Cleaner लेने के लिए सोच रहे हैं तो ये उसके लिए बेस्ट और अच्छा हो सकता है, क्योंकि इस प्राइस रेंज के अंदर इससे अच्छा बैगलेस Vacuum Cleaner आपको कहीं पे भी नहीं मिलेगा, क्योंकि इसका जो पावर है वो 1900 वाट का पावर है और इसका जो आरपीएम है काफ़ी ज़्यादा है। इसीलिए आपको डस्ट क्लीन करने के लिए कोई भी झाड़ू वगैरह नहीं लगाना पड़ेगा, क्योंकि ये ऐसा चीज़ है आपको एक भी डस्ट का हिस्सा नहीं रहेगा अपने फ्लोर पर अगर इसके ज़रिए आप साफ़ कर लोगे तो, जैसे कि मैंने आप लोगों को पहले ही दिखा दिया हूँ।
तो चलिए दोस्तों, हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए wish you all the best.